हेलो स्टूडेंट्स, आज पाठ दस हम सब एक के बैक एक्सरसाइज करेंगे। सबसे पहले शब्द अर्थ है धरती, धरा, पवन, हवा, चंदा, चंद्रमा, पानी, जल, सूरज, सूर्य, आसमान, आकाश, दुनिया, संसार। ये आप बेटा वीडियो देख के मेरे पीछे रिपीट करना, आपको पढ़ना और अच्छी तरीके से समझना आ जाएगा। इसके बाद है दिए गए प्रश्नों के उत्तर में टिक निशान लगाओ। का हम सबके कितने सूरज हैं? एक, दो या अनेक? आपने एक पर टिक लगाना है। ख, दुनिया में कितने लोग हैं? एक, दो, अनेक। तो आपने लिखना है अनेक। ग, हम सबकी कितनी दुनिया है? एक, दो या अनेक? तो आपने लिखना है एक, क्योंकि एक ही दुनिया है। ठीक है बच्चे? अब है ये पेज नंबर सत्तर, पृष्ठ नंबर सत्तर, सेवेंटी। प्रश्नों के उत्तर लिखो। क, हम सबके कितने चंदा है? तो आपने आंसर में लिखना है एक चंदा है। फिर है ख, इस कविता से आपने क्या सीखा? आपने लिखना है हम सब एक हैं, ये सीखा। ठीक है। इसके बाद है एक जैसे अर्थ वाले शब्दों को समान अर्थ वाले शब्द कहते हैं, जिसका एक ही मीनिंग और शब्दों से निकलते हो तो उसको समानार्थ शब्द कहते हैं। ठीक है ना। जैसे पवन, पवन को हवा कहते हैं और हवा पवन, एक ही, दोनों का मतलब एक ही है। समान अर्थ वाले शब्दों में टिक निशान लगाओ। सूरज, सूर्य, ठीक है, इसको पर्यायवाचक शब्द भी बोलते हैं। धरती, बगीचा नहीं कहते इसको, दूसरा नाम इसका घर भी नहीं है, तो यहाँ पे आपने लिखना है धरा। ठीक है। तीसरा है पानी, पानी को वायु नहीं कहते, आग नहीं कहते, पानी को जल कहते हैं, तो आपने यहाँ पे जल पे लगाना है। ठीक। इसके बाद है सेकंड, सही शब्द पर गोला लगाओ। ये स्पेलिंग गलत है, जो सही स्पेलिंग है उस पर हमने सर्कल करना है। ये धरती गलत है, ये तीर्थ ये भी गलत है, तो धरती सही है, आपने इस पे सर्कल करना है। आसमान के ये स्पेलिंग सही है, यहाँ पे फर्स्ट वाले को आपने सर्कल करना है, ये दोनों गलत है, इन पे नहीं करना। नियादू या नीदू, ये दुनिया सही है, आपने इस दुनिया पर टिक करना है। उसके बाद पवन, ये सही है फर्स्ट वाला, ये दोनों सही नहीं है, इस पे आपने टिक नहीं करना है। ठीक है। फिर किसने क्या दिया मिलान करो। ये चीजें हैं सूरज, गुलाब, कोयल, पेड़, इनसे हमें क्या क्या मिलता है, ये हमें क्या क्या देते हैं, इसके साथ हम मैच करेंगे। पहला है मीठा स्वर दिया, किसने दिया?
कोयल ने दिया। फिर फल दिए किसने दिया? पेड़ ने। खुशबू किसने दी? गुलाब ने। प्रकाश दिया किसने दिया? सूरज ने। ठीक है, इसको आपने मैच करना है। और यहाँ पे जो दो क्वेश्चन है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये लेसन में, सिलेबस में ये लेसन दिया हुआ है और कहा है कि सारे अभ्यास पूर्ण रूप से किए जाएँगे। तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, आपने इसको अपनी कॉपी पे भी करना है और इसको अच्छी तरीके से लर्न भी करना है। Thank you.